उदयपुर के गोगुंदा से बड़ी खबर का रुख करते हैं। सेना के ट्रक में आग लगने का मामला, Highway पर दोनों तरफ करीब दस दस किलोमीटर लंबा जाम लग गया है। सेना के ट्रक में रुक रुक कर धमाके हो रहे हैं। दमकल की गाड़ियां आग बुझाने की कोशिश कर रही है। आग की सूचना पर सेना के जवान मौके पर पहुंचे हैं। गोगुंदा एस डी एम, तहसीलदार, थानाधिकारी भी मौके पर मौजूद और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। तस्वीरें जरा देखिए, ये सेना का ट्रक जिसमें आग लग गई है, रुक रुक कर धमाके हो रहे हैं। और ये थोड़ी सी गंभीर बात कि ट्रक में रुक रुक कर धमाके हो रहे हैं। क्या ट्रक के अंदर विस्फोटक सामग्री थी? बहरहाल दस किलोमीटर के आसपास का जाम दोनों तरफ लग गया है। आग की सूचना पर सेना के जवान मौके पर पहुंचे हैं। गोगुंदा एस डी एम पहुंचे, तहसीलदार पहुंचे, थानाधिकारी पहुंचे हैं, एम्बुलेंस भी मौके पर पहुंची और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी मौके पर पहुंची है। आग बुझाने की कोशिश लगातार की जा रही है। तस्वीरें फर्स्ट इंडिया आपको दिखा रहा है। ये सेना का ट्रक जिसमें आग लग गई। आग लगने के कारणों का खुलासा अभी तक नहीं हुआ, लेकिन जो जानकारी वो थोड़ी सी समस्या को विकराल करती हुई की रुक रुक कर धमाके हो रहे हैं। मेरे सहयोगी रवि जुड़ चुके हैं। रवि, सेना के ट्रक में आग लगी, प्रारंभिक तौर पर यह जानकारी तो मुश्किल है कि किस वजह से लगी, लेकिन रुक रुक कर धमाके होना, क्या अंदर कोई विस्फोटक सामग्री?
बिल्कुल राजेंद्र, दरअसल ये जो है एक वाहन था जो सेना के जो पूरा एक जो काफिला था उसका एक वाहन था, कॉन्वॉय जो है, इसमें दरअसल अचानक से आग लग गई। हालांकि इसके लिए सेना की ओर से कमेटी गठित कर दी गई है जो आग के कारणों की जांच करेगी, लेकिन अभी भी लगातार ब्लास्टिंग हो रही है, विस्फोट हो रहे हैं। उसकी वजह ये कि संभवतः जो ये वाहन है, जो ट्रक है, उसमें काफी तादाद में करीब ऐसा बताया जा रहा है हमारे सूत्रों की माने तो चालीस हजार राउंड से ज्यादा बुलेट्स हैं और इसके अलावा अन्य बारूद जो है वो गोला बारूद है और उसमें लगातार ब्लास्टिंग हो रही है। दमकलें मौके पर पहुंची, लेकिन एकाएक जो है उसको आग को काबू करना बड़ा मुश्किल था। तमाम जो आला अधिकारी हैं वो मौके पर पहुंचे और इसके अलावा दोनों तरफ का जो रास्ता है उसको रोक दिया गया है। चूंकि उदयपुर पिंडवाड़ा Highway पर ये जगह है, ओखलिया टनल के पास की घटना है। ऐसे में काफी लंबा जाम जो है वो लगा हुआ है, पुलिस के जवान मौके पर हैं, लेकिन गनीमत ये रही कि कोई भी सेना का जवान जो है वो इसमें हताहत नहीं हुआ है। हालांकि पूरा जो ट्रक है वो जलकर खाक हो चुका है। जिस तरीके से एक तरीके से कहें तो आ, आग का गोला बन गया देखते ही देखते, और एकाएक जो है
जी रवि रवि क्या इसमें कोई साजिश हो सकती है? ये सवाल मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आप कह रहे हैं कि पूरा बेड़ा चल रहा था और उस बेड़े के अंदर, उसी ट्रक के अंदर आग लगती है जिसमें भारी मात्रा में एम्यूनेशन था।
आ देखिए विजेंद्र, जैसा मैंने बताया कि सेना ने इस पूरे घटनाक्रम को लेकर एक कमेटी गठित की है और कमेटी की जब तक रिपोर्ट नहीं आती तब तक इस बाबत कुछ भी कह पाना बड़ा मुश्किल होगा।
जी
लेकिन ये जरूर है कि एक जो वाहन था उसी में आग लगी। अब संभव है शॉर्ट सर्किट से भी आग हो सकती है और चूंकि असलाह था उसमें सेना का, तो ऐसे में तुरंत से आग पकड़ ली और देखते ही देखते जो पूरा ट्रक है वो जलकर खाक हो गया। लेकिन बड़ी बात यह है कि कोई जवान हताहत नहीं हुआ, ये सबसे सुखद इस पूरे घटनाक्रम का पहलू है। लेकिन अभी जो है आग को काबू करने की कोशिश की जा रही है और काफी तादाद में वहां पर पुलिस के जवान हैं और जो दूसरे सेना के क्यू आर टी जो टीम है उसके जवान वहां मौजूद हैं।
जी
लेकिन जो बड़ी बात है वो ये कि चूंकि काफी तादाद में गोला बारूद उसमें ट्रक में रहा है और यही वजह है कि लगातार ब्लास्टिंग हो रही है, लगातार विस्फोट हो रहे हैं और ऐसे में एकाएक
जी रवि, ऐसी स्थिति में कंट्रोल करना आपको बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो नजदीक जाकर आग को बुझाने की कोशिश करेंगे उनकी जिंदगी भी खतरे में होती है। सवाल यह है कि जो इलाका जहां पर ये ट्रक है वहां से जो वाहन है, जो वहां चलने वाले वाहन है, उनको कितने पहले रोक दिया गया है और आग को बुझाने के लिए क्या व्यवस्था की जा रही है?
बिल्कुल देखिए काफी जो है बड़ा घटनाक्रम था और ऐसे में कई किलोमीटर पहले ही जो है जो आम वाहन थे उनको रोक दिया गया। और देखिए विजेंद्र, मैं बताना चाहूंगा कि उदयपुर पिंडवाड़ा जो ये Highway है इस पर शाम के टाइम में अमूमन जो ट्रैफिक है वो कम होता है। चूंकि कई बार इस तरह की पथराव की घटनाएं जो है वो वाहनों पर हुई हैं, तो ऐसे में इस पूरे Highway पर शाम को छह सात बजे के बाद ट्रैफिक के काफी कम हो जाता है।
जी।
लेकिन जितना भी ट्रैफिक है उसको दोनों तरफ से रोक दिया गया है एहतियात के बतौर, और सेना के जवान भी मौके पर हैं। इसके अलावा पुलिस की बेकरिया थाना पुलिस, गोकुंदा थाना पुलिस के जवान जो हैं वो मौके पर हैं, तमाम प्रशासनिक आला अधिकारी मौके पर, और सेना की ओर से एक कमेटी गठित कर दी गई है जो इस पूरे घटनाक्रम की जांच करेगी और उसके बाद में निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकेगा। लेकिन किसी तरह की कोई साजिश जो है वो फिलहाल तक ऐसी नजर नहीं आती है, इस तरह की कोई जानकारी नहीं है।
जी
लेकिन फिर भी चूंकि सेना से रिलेटेड मसला है तो इसकी पूरी इन डेप्थ जो है वो इसका पड़ताल होगी, इसकी जांच होगी और उसके बाद में किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकेगा।
रवि, शुक्रिया तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए।